हेलो स्टूडेंट्स, फाइनली CUET के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं 21 मई से। तो स्टूडेंट्स सभी बच्चों का अलग अलग शिफ्ट में पेपर है। यदि स्टूडेंट्स आप एग्जाम के लिए तैयार हो रहे हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को जिन डॉक्यूमेंट्स को एग्जाम हॉल में लेकर जाना है उन डॉक्यूमेंट्स में स्टूडेंट्स सबसे पहले आप लोगों का रहेगा स्टूडेंट्स एडमिट कार्ड। जो स्टूडेंट्स आपका एडमिट कार्ड आपको ऑफिशियल वेबसाइट CUET ठीक है dot Samarth dot A C dot in से जाके स्टूडेंट्स आपको निकालना है। जैसे स्टूडेंट्स आप यहाँ से अपना डाउनलोड एडमिट कार्ड कर लेते हैं, इसके साथ में स्टूडेंट्स आपको एग्जाम हॉल में ओरिजिनल आधार कार्ड लेकर जाना होगा। जिसके पास में स्टूडेंट्स आधार कार्ड नहीं है तो स्टूडेंट्स फिर आपको ड्राइविंग लाइसेंस या स्टूडेंट्स आपको फिर वोटर आईडी साथ में लेकर जाना होगा, या आप पैन कार्ड भी ले जा सकते हैं। तो सबसे बढ़िया है कि आप स्टूडेंट्स अपना एडमिट कार्ड साथ में रखें। कलर ले जाना है या ब्लैक एंड व्हाइट लेकर जाना है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो आप फोटोकॉपी करवा के ले जाएं या प्रिंट आउट निकलवा के ले जाएं, कलर दोनों चलेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स आपको ठीक है अपना आधार कार्ड लेकर जाना है, वो भी कौन सा स्टूडेंट जो बाय पोस्ट आपके घर आया हो, प्रिंट आउट आधार कार्ड नहीं चलते हैं। तो आधार कार्ड हो गया आपका स्टूडेंट्स, दूसरे नंबर पर हो गया आपका एडमिट कार्ड हो गया। एक फोटो स्टूडेंट्स आपको साथ में लेकर जाना है, तो आप एक की जगह दो फोटो साथ में लेकर जाइएगा। जो फोटो स्टूडेंट्स आपने एडमिट कार्ड में लगाए थे वो फोटो आपको लगेगी। जैसा सिग्नेचर स्टूडेंट्स आपने यहाँ किया था वैसे ही आपको सिग्नेचर लगेगा। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको ब्लैक या ब्लू दोनों में से स्टूडेंट्स कोई एक पेन लेकर जाना है। यदि स्टूडेंट्स आप वाटर बॉटल लेकर जाना चाहते हैं, पानी की कोई भी बोतल यदि आप अपने साथ में लेकर जाना चाहते हैं तो वो ट्रांसपेरेंट हो, lower T shirt, jeans T shirt, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप नॉर्मल जो ड्रेसअप है आप लोगों का वो आप पहनकर जा सकते हैं। उसका भी स्टूडेंट्स हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका है ड्रेस कोड का, आप उसको जरूर देख लीजिएगा। आपको एडमिट कार्ड में घर से कुछ भी लिखकर लेकर नहीं जाना है। जैसा स्टूडेंट्स आपका एडमिट कार्ड ब्लैंक है वैसे ही स्टूडेंट्स आपको हूबहू ठीक है सेंटर लेकर जाना है। सेंटर के अंदर जाने के बाद जब आपकी चेकिंग हो जाएगी स्टूडेंट्स उसके बाद ही आपको थंब लगाना है, उसमें सिग्नेचर करना होगा स्टूडेंट्स, उसमें स्टूडेंट्स आपको रिटर्न लिखना होगा जो भी लिखने का मैटर है। इसके साथ ही साथ में स्टूडेंट्स जैसे ही आप एंट्री करेंगे तो आपका स्टूडेंट्स आधार कार्ड चेक होगा, आपका एडमिट कार्ड चेक होगा, वो आपसे स्टूडेंट्स अपना नाम और आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछते हैं आप लोगों की। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोग जैसे ही एंट्री करेंगे तो स्टूडेंट्स आपका थंब इंप्रेशन होगा, आपकी फोटो निकलेगी। फिर स्टूडेंट्स आप एंट्री जैसे ही लेते हैं अंदर सेंटर में तो स्टूडेंट्स फिर आपकी एक फोटो निकलेगी, थंब लगेगा। फिर स्टूडेंट्स आपको सिस्टम मिल जाएगा जिसमें आपका क्या है पेपर होने वाला है। पेपर में स्टूडेंट्स सारी गाइडलाइन आपको दी जाती है, आपको रफ पेजेस भी मिलेंगे सॉल्व करने के लिए, सब कुछ आपको स्टूडेंट्स वहां पर बताया जाता है। सारे इंस्ट्रक्शन को आपको ध्यान से पढ़ना है। जब आपका स्टूडेंट्स पेपर हो जाएगा उसके बाद भी स्टूडेंट्स आप लोगों को थंब इंप्रेशन और फोटो निकलने के बाद में ही वापस घर आना होता है। तो स्टूडेंट्स ये सारी प्रोसेस हमने आपको बता दिए हैं। कोई भी गैजेट्स आपको लेकर नहीं जाना स्टूडेंट्स, साथ में आप बेल्ट भी ले जा नहीं सकते, कोई भी स्टूडेंट्स आप जो मेटल की चीज नहीं ले जा सकते हैं। तो लड़कियां भी स्टूडेंट्स हैवी ज्वेलरी, मंगलसूत्र वगैरह जो भी स्टूडेंट्स है ये इनको घर में ही रखकर जाइएगा। नॉर्मल स्टूडेंट्स प्लास्टिक की आप चीजें पहनकर जा सकते हैं यदि आपको जाना है तो। लड़के भी स्टूडेंट्स किसी प्रकार की रिंग है, ब्रेसलेट वगैरह ये पहनकर ना जाएं, वॉचेस पहनकर ना जाएं।
तो इन सभी चीजों पर स्टूडेंट्स आप ध्यान रखिएगा। हमने ऑलरेडी स्टूडेंट्स ड्रेस कोड का भी वीडियो बना दिए हैं। तो ये सारे इंस्ट्रक्शन थे जिनको आपको स्टूडेंट्स फॉलो करना है। कोई भी और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कीजिएगा, हम आपको जरूर बताएंगे। मिलेंगे फिर स्टूडेंट्स ऐसे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.